दोस्तों, Karnataka state counselling के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं और इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट टेंथ नवंबर 2020 मॉर्निंग 11 ओ क्लॉक तक रखी गई है। कर्नाटका एक ओपन स्टेट और यहाँ के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में अच्छी एजुकेशन होने के कारण अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए ये पॉपुलर स्टेट है। फीस कम है। तो इस वीडियो में आपको रजिस्ट्रेशन रिलेटेड इंफॉर्मेशन दूंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप कर्नाटका स्टेट में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इसके बारे में मैंने काउंसलिंग की जानकारी के बारे में बुक लिखी है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो आप इसको वहां से डाउनलोड करके इस बुक की हेल्प ले सकते हैं। आपको कौन सी कॉलेज चॉइस फिलिंग करनी है ये मैंने सीरियलिटी वाइज टॉप से लोवेस्ट कर्नाटका के कॉलेज दिखा रखे हैं और प्रीवियस ईयर की क्या कट ऑफ गई है ये सब कुछ उस बुक में दिखा रखा है। तो आप बुक की हेल्प ले सकते हैं काउंसलिंग के लिए, ये आपको कर्नाटका के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अब मैं आपको बता दूं कि इसका रजिस्ट्रेशन के लिए क्या कंडीशन, कैसे आपने रजिस्ट्रेशन करना है। तो दोस्तों, आपको सबसे पहले C E T online dot Karnataka dot G O V dot in पर विजिट करना है। इसके अलावा आप K E A dot K A R dot nic dot in पर भी विजिट कर सकते हैं। तो इसी पर ये रीडायरेक्ट होके लिंक आ जाएगा। तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इसमें कन्नड़ में लिखा हुआ है। यहाँ राइट साइड में आपको थ्री लाइंस दिखाई दे रही हैं, इस पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही थ्री लाइंस पर क्लिक करेंगे या इंग्लिश का ऑप्शन आएगा नीचे ही नीचे, इस पर आपने क्लिक करना है। तो ये इंग्लिश लैंग्वेज में वेबसाइट आ जाएगी। अब आपने फिर थ्री लाइंस पर क्लिक करना है। राइट साइड में जो तीन लाइन बनी हुई है, यहाँ एडमिशन्स का ऑप्शन आएगा। इस एडमिशन्स के ऑप्शन के ड्रॉप डाउन पर क्लिक करना है। जैसे ही ड्रॉप डाउन पर क्लिक करेंगे नीचे यूजी NEET 2020 लिखा आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, UG NEET 2020 online registration, medical dental AYUSH. मैं आपको यहाँ बता दूं कि आप अदर स्टेट के कैंडिडेट मेडिकल और डेंटल के लिए ही एलिजिबल हैं, आयुष के लिए कर्नाटका स्टेट के कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं। इसके बाद हम नोटिफिकेशन और इंस्ट्रक्शंस में भी चेक कर सकते हैं क्या नोटिफिकेशन दिया गया है। तो ऑनलाइन एप्लीकेशन अगर आप फिल करना चाहते हैं तो इसके ऊपर वाले लिंक पर आपको क्लिक करना है। वैसे इसका मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि आपने स्टेप बाय स्टेप कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, इसका थोड़ी देर में स्टेप बाय स्टेप का वीडियो बना दूंगा। अब देखते हैं हम नोटिफिकेशन एंड इंस्ट्रक्शंस पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर यूजी NEET 2020 नोटिफिकेशन लिखा है, ई ब्राउचर लिखा है, जो अभी ई ब्राउचर आया नहीं है, इंस्ट्रक्शन टू कैंडिडेट और सेंट जॉन मेडिकल के बारे में इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम NEET 2020 नोटिफिकेशन देख लेते हैं। तो इसमें लिखा है कि आप जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं एमबीबीएस बीडीएस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आयुष के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। आयुष के लिए कर्नाटका स्टेट के रहने वाले ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें दूसरी चीज़ ये लिखी गई है कि अगर आपने पहले सीईटी एग्जाम दिया है, जो कर्नाटका के रहने वाले हैं उनका सीईटी एग्जाम लगा है, उनको डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई की ज़रूरत नहीं है, उनको documents verify upload documents upload करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको यहाँ एक बता दूं कि कर्नाटका स्टेट में रजिस्ट्रेशन के बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बेंगलोर जाना होता है, लेकिन इस बार ऐसा प्रोविज़न हो सकता है कि आपसे ऑनलाइन ही डॉक्यूमेंट्स अपलोड करवाए जाएं। हालांकि इसके बारे में कर्नाटका स्टेट ने अभी तक कुछ भी क्लियर नहीं किया है। शायद इंफॉर्मेशन ब्रोचर में ये क्लियर कर दिया जाएगा कि ये शेड्यूल क्या रहेगा, आपको डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन अपलोड करने होंगे या फिर वेरिफिकेशन के लिए बेंगलोर जाना होगा, ये बाद में क्लेरिफाई होगा इसमें। इसके बाद में जो एडमिशन स्टार्ट होने की डेट है वो सात तारीख को शाम आठ बजे से थी, अभी शुरू हो चुके हैं ये रजिस्ट्रेशन और इसकी लास्ट डेट टेंथ नवंबर 2020 सुबह 11 बजे तक रखी गई है और पेमेंट की टेंथ नवंबर 2020 को शाम साढ़े पाँच बजे तक रखी गई है। तो इस प्रकार से इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। बाकी अभी इंस्ट्रक्शंस आए नहीं है, इंफॉर्मेशन ब्रोचर आया नहीं है, सीट मैट्रिक्स भी नहीं आया, फीस डिटेल भी नहीं आई है और इसके अलावा जो बाकी इंफॉर्मेशन है वो भी नहीं आई है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बारे में। तो जैसे ही ये आ जाएगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप अभी ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, जो मैंने लिंक बताया है इसका मैं सेपरेट वीडियो भी बना दूंगा। अगर फिर भी आपने काउंसलिंग के बारे में ज़्यादा जानकारी लेनी है कर्नाटका स्टेट के बारे में, तो मैंने बुक में हर एक स्टेप बाय स्टेप सब कुछ समझा रखा है, आप वहां से उसकी हेल्प ले सकते हैं। कितनी फीस थी पिछली बार, कितनी सीटें थी, कितनी कट ऑफ गई थी, ये भी बता रखा है। और मैंने उसमें नीचे ये भी दे रखा है कि आपको प्रेफरेंस में कौन से कॉलेज टॉप में भरने, कौन से लोवेस्ट में भरने, ये उस बुक में पूरा समझाया गया है। तो ये बुक आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन या हमारे website W W W dot chopra education dot com से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।